राधे कृष्णा दोस्तों, मैं आपको जो कार्तिक मास का महामात्य सुना रही हूँ, हर रोज़ अपनी तरफ से एक नई कहानी, उसका पूरा अध्याय पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ। आशा है आप सभी को पसंद आता होगा। और दोस्तों, जो मेरे कहीं भी कोई भी त्रुटि हो जाए तो प्लीज़ मुझे क्षमा करना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शिव जी से जलंधर का जन्म और जलंधर शिव जी और भगवान विष्णु, भगवान कार्तिकेय और श्री गणेश भगवान के साथ युद्ध, ये सब हम आपको सुना चुके हैं अपनी हर रोज़ की एक नई कहानी में। अब हम आपको आगे का महामात्य सुनाना चाहते हैं। जब जलंधर की मृत्यु के पश्चात भगवान शंकर ने सभी देवताओं को सभी देवताओं को संतुष्ट किया था। श्री नारद जी ने कहा, अब ब्रह्मा आदि देवताओं ने नतमस्तक होकर भगवान शंकर की बड़ी स्तुति की और कहा, हे प्रभु, आप प्रकृति से परे परब्रह्म और परमेश्वर हैं। आप निर्गुण निर्विकार होकर सबके ईश्वर होकर भी नित्य अनेक प्रकार के कर्मों को करते रहते हैं। शंकर जी, हम सब ब्रह्मा आदि आपके दास हैं। हे देवेश, हे शिव, आप प्रसन्न हो हमारी रक्षा कीजिए। हे नाथ, हम आपकी प्रजा हैं तथा सदा आपके शरण में रहते हैं। नारद जी कहते हैं, जब इस प्रकार ब्रह्मा आदि सब देवताओं और मुनियों ने शिव जी की अनेक स्तुति करके उनके चरण कमलों का ध्यान करते हुए मौन ग्रहण कर लिया, तब उसे सुनकर देवताओं को वर देकर वह वहीं पर अंतर्ध्यान हो गई। तत्पश्चात शिव जी का यश गाते हुए सब देवता भी प्रसन्नतापूर्वक अपने अपने स्थान को चले गए। महेश महेश महेशाख्यान से जलंधर का यह युद्ध चरित्र बड़ा पुण्य फल फलदायी होता है। सब पापों को नाश को करने वाला होता है। सर्व सुखदाई और महेश को भी आनंददायक है। जो इन दोनों आख्यानों को पढ़ेगा और पढ़ावेगा, वह यह सब सुख भोग कर अंत में भगवान श्री गणेश जी के समक्ष अपना जीवन व्यतीत करेगा और भगवान गणेश की अनुकंपा को प्राप्त करेगा।
राजा पृथु बोले, हे नारद जी, अब आप कृपया करके मुझे यह भी बतलाइए कि वृंदा को मोहित कर भगवान विष्णु ने क्या किया और फिर वह कहाँ चले गए। तब नारद जी ने कहा, जब देवता स्तुति कर मौन हो गए, तब भगवान शंकर ने सब देवताओं को प्रसन्न होकर कहा, हे ब्रह्म आदि देवताओं, जलंधर तो मेरा ही अंश था, मैंने उसे तुम्हारे लिए नहीं मारा, किंतु मेरा सांसारिक लीला का यही एक मतलब है। फिर भी आप लोग यह सत्य कहिए कि इससे आप सुखी हो गए हैं। तब तो ब्रह्मा आदि देवताओं के नेत्र हर्ष के साथ खिल गए। उन्होंने शिव जी को प्रणाम करके विष्णु जी का वह सब वृत्तांत कह सुनाया और उन्होंने बड़े प्रयत्न से वृंदा को मोहित किया था तथा वह अग्नि में प्रवेश कर परम गति को प्राप्त हुई थी। देवताओं ने यह भी कहा कि तभी से वृंदा की सुंदरता पर मोहित हुए भगवान विष्णु उनकी चिंता में राख लपेटकर इधर उधर घूमते हैं। अतएव आप उन्हें समझाइए, क्योंकि यह प्राकृतिक सदा चराचर आपके अधीन है। देवताओं के यह वृत्तांत सुन शिवजी ने उन्हें अपनी तदंतर माया समझाई और कहा कि यह सारा जगत उसी के अधीन है। उसी से मोहित भगवान विष्णु भी काम के वश हो गए हैं। परंतु हे महादेव, उमा त्रिदेवी की जननी सबसे परे है। वह मूल प्रकृति परम मनोहर और वही गिरजा भी कहलाती है। अतएव विष्णु का मोह दूर करने के लिए आप सब उनकी शरण में जाइए। यदि वह प्रसन्न हो जाएँगी तो आपका सब कार्य हो जाएगा। भगवान शंकर की आज्ञा से सब देवता मूल प्रकृति को प्रसन्न करने के लिए उनके स्थान पर चले जाते हैं और उनकी बड़े प्रेम के साथ स्तुति करने लगते हैं। तभी आकाशवाणी, हे देवताओं, मैं तीन प्रकार से तीनों गुणों से पृथक होकर स्थित होती हूँ। सत्यगण में गौरी ज्योति रूप हूँ। अतः एवं आप लोग मेरी रक्षा से यदि सादर यदि आप लोग मेरी रक्षा से यदि सादर प्रसन्न हैं तो उन देवियों के पास जाओ जो वह तुम्हारे सब मनोरथों को पूर्ण कर देंगी। यह आकाशवाणी सुनकर देवताओं के नेत्र खुल गए। वह भगवती का आदर करते हुए महागौरी, महालक्ष्मी आदि सरस्वती को प्रणाम करने लगे। सब देवताओं ने भक्तिपूर्वक वह सब देवियों को प्रकट कर लिया। सब देवताओं ने प्रसन्न होकर भक्तिपूर्वक अब उनका निवेदन, अपना निवेदन उनको बताया। देवियों ने कुछ बीज देकर कहा, इन्हें लेकर जाओ, जाकर दे दो, तुम्हारे सब कार्य सिद्ध हो जाएँगे। ब्रह्मा आदि देवता उन बीजों को लेकर भगवान विष्णु के पास गए। वृंदा की चिता भूमि में डाल दिया। उसके धराती, मालती और तुलसी प्रकट हुई। भगवान विष्णु ने जो ही उन स्त्री रूप वाली वनस्पतियों को देखा तो वह उठकर बैठ गई। काम सशक्त चिंत से मोहित हो उनसे याचना करने लगे। धराती और तुलसी ने उनसे प्रीति की। विष्णु जी का सारा दुख भूलकर देवताओं ने नमस्कृत होकर अपने लोक को चले गए। अब वह पूर्णवत सुखी होकर भगवान शंकर का स्मरण करने लगे। यह आख्यान शिव जी की भक्ति को देने। दोस्तों, वीडियो कहानी का अगला अध्याय हम अगली वीडियो में आप लोगों के साथ साझा करेंगे। वृंदा से तुलसी जी का जन्म सुनकर आपको कैसा लगा दोस्तों, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, तभी तो मेरी आने वाली नई कहानी, नई वीडियो आप तक पहुंच पाएगी। नमस्कार।